हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे सॉलिड स्टेट के बारे में। हिंदी में हम इसको कहते हैं ठोस अवस्था। तो देखिए, अगर हम मैटर की बात करें तो मैटर को तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है। पहली हो जाएगी सॉलिड स्टेट, दूसरी हो जाएगी लिक्विड स्टेट और तीसरी हो जाती है गैसेज स्टेट। तो आज हम मैटर की सॉलिड स्टेट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले देखते हैं सॉलिड की डेफिनेशन क्या होती है। तो ऐसे सब्सटेंसेस जिनका शेप और वॉल्यूम डेफिनेट होता है उनको हम क्या कहते हैं? सॉलिड। अब देखिए, अगर हम सॉलिड को लिक्विड और गैस के कंपैरिजन में देखें तो सॉलिड की कुछ प्रॉपर्टीज इन दोनों से डिफरेंट होती है। ये प्रॉपर्टीज हो जाएगी hardness, density, melting point, boiling point, lustre, electrical conductivity और थर्मल कंडक्टिविटी। अब नेक्स्ट लेते हैं सॉलिड की टाइप्स। तो जनरली जो सॉलिड है वो दो टाइप्स में मिलता है। पहली हो जाएगी Amorphous Solid या जिसको हम कहते हैं अक्रिस्टलीय ठोस, और दूसरी हो जाएगी Crystalline Solid. तो पहले हम डिस्कस करते हैं Amorphous Solid के बारे में। तो देखिए, एमोर्फस एक ग्रीक वर्ड है जिसका मीनिंग क्या होता है? No form. Means amorphous solid की कोई फिक्स फॉर्म नहीं होती है, या हम कह सकते हैं जो Amorphous Solid है वो ऐसे पार्टिकल से बना हुआ होता है जिसकी शेप क्या होती है? इरेगुलर होती है। और अगर हम Amorphous Solid में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का अरेंजमेंट देखें तो वो शॉर्ट रेंज ऑर्डर का होता है। देखिए, शॉर्ट रेंज ऑर्डर का मीनिंग क्या होता है? जैसे कुछ पार्टिकल्स इस तरह से अरेंज हैं, लेकिन कुछ डिस्टेंस के बाद इनका जो अरेंजमेंट है वो क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। तो इस डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं? शॉर्ट रेंज ऑर्डर। अब देखिए, पूरे Amorphous Solid की बात की जाए तो इस तरह से जो शॉर्ट रेंज ऑर्डर बन रही है वो पूरे सॉलिड में स्कैटर्ड होती हैं या बिखरी हुई होती हैं और इनका कोई फिक्स ऑर्डर नहीं होता है। अब देखिए, अगर हम Amorphous Solid के स्ट्रक्चर की बात करें तो ये लिक्विड के सिमिलर स्ट्रक्चर शो करते हैं। लिक्विड का स्ट्रक्चर भी इरेगुलर होता है, इसी तरह से Amorphous Solids का भी स्ट्रक्चर इरेगुलर ही होता है। अब देखिए, अगर हम Amorphous Solids को हीट करते हैं तो उस केस में ये एक टेम्परेचर की रेंज में सॉफ्ट होना स्टार्ट कर देते हैं। मींस हम कह सकते हैं इनके लिए मेल्टिंग पॉइंट की फिक्स वैल्यू नहीं होती है, उसके लिए एक रेंज होगी टेम्परेचर की जिसके अंदर वो सॉफ्ट होते हैं और धीरे-धीरे सॉफ्ट होने के बाद वो मेल्ट होना स्टार्ट होते हैं। अब देखिए, Amorphous Solid को हम इजीली मेल्ट कर सकते हैं, इसलिए उनको हम किसी भी दूसरी शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं। उस अब देखिए, अगर कुछ एमॉर्फस सॉलिड्स की बात करें तो वो कुछ टेम्परेचर पर क्रिस्टलाइन प्रॉपर्टी शो करते हैं। देखिए, टेम्परेचर को इंक्रीज जब करते हैं तो एमॉर्फस सॉलिड के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का अरेंजमेंट चेंज हो जाता है और किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर की रेंज में वो रेगुलर अरेंजमेंट शो करेंगे और उनमें Crystalline Solid की प्रॉपर्टी आ जाती है। अब देखिए, जैसा कि हमने डिस्कस किया है, एमॉर्फस सॉलिड्स का स्ट्रक्चर लिक्विड की तरह होता है, तो इसलिए एमॉर्फस सॉलिड में लिक्विड की तरह फ्लो होने की टेंडेंसी होती है, लेकिन इनके फ्लो होने की टेंडेंसी बहुत स्लो होती है। तो इस फ्लो होने की टेंडेंसी की वजह से एमॉर्फस सॉलिड्स को हम स्यूडो सॉलिड या छदम ठोस भी कहते हैं, या इनको हम सुपर कूल्ड लिक्विड्स भी कहते हैं। अब देखिए, एमॉर्फस सॉलिड के नेचर की बात करें तो ये हमेशा आइसोट्रोपिक नेचर शो करता है। अब देखिए, ये हो जाएँगे एमॉर्फस सॉलिड्स के example, glass, rubber, plastic, quartz glass हो गया या एमॉर्फस सिलिकॉन हो गया। अब बात करते हैं Crystalline Solid या क्रिस्टलीय ठोस की। तो देखिए, कोई भी Crystalline Solid जो है वो हमेशा स्मॉल क्रिस्टल से बना हुआ होता है। देखिए, क्रिस्टल की हमेशा फिक्स ज्योमेट्री होती है, या हम कह सकते हैं उनके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का जो अरेंजमेंट है वो वेल ऑर्डर्ड होता है। जैसे अगर हम क्यूब की बात करें तो क्यूब की ज्योमेट्री क्या होती है, रेगुलर होती है और इसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का अरेंजमेंट भी वेल ऑर्डर्ड होता है। तो इसको हम क्या कहेंगे, क्यूबिक क्रिस्टल। इसी तरह से क्रिस्टल की खूब सारी टाइप्स होती हैं और इन्हीं स्मॉल क्रिस्टल के मिलने से Crystalline Solid बनता है। अब देखिए, अगर हम Crystalline Solid में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का अरेंजमेंट देखें तो वो हमेशा लॉन्ग रेंज ऑर्डर में अरेंज रहते हैं। देखिए, लॉन्ग रेंज ऑर्डर का मतलब क्या है, जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं उनका जो अरेंजमेंट है वो लॉन्ग डिस्टेंस तक चेंज नहीं होता है, मींस वो एक फिक्स अरेंजमेंट में अरेंज रहते हैं। अब लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट, Crystalline Solid के लिए हमेशा मेल्टिंग पॉइंट की वैल्यू साफ होती है, मींस कह सकते हैं Crystalline Solid के लिए मेल्टिंग पॉइंट की वैल्यू फिक्स रहेगी। इसी तरह से Crystalline Solid के नेचर की बात करें तो ये हमेशा एन आइसोट्रोपिक नेचर शो करता है। ये हो जाएँगे इसके एग्जाम्पल्स क्रिस्टलाइन NaCl और क्वार्ट्ज। अब बात करते हैं आइसोट्रॉपी और एन आइसोट्रॉपी के बारे में। तो देखिए, जब किसी सब्सटेंस की फिजिकल प्रॉपर्टीज की वैल्यू सारी डायरेक्शन में सेम आती है तो उस केस में हम उस सब्सटेंस को क्या कहेंगे, आइसोट्रोपिक सब्सटेंस, और उस सब्सटेंस की इस प्रॉपर्टी को हम क्या कहेंगे, आइसोट्रॉपी। इसी तरह से अगर किसी सब्सटेंस की फिजिकल प्रॉपर्टीज की वैल्यू डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट आती है तो उस सब्सटेंस को हम क्या कहेंगे, एनाइसोट्रॉपिक सब्सटेंस और उस सब्सटेंस की इस प्रॉपर्टी को हम क्या कहेंगे? एनाइसोट्रॉपी। अब इसको डायग्राम से समझते हैं। पहले बात करते हैं एनाइसोट्रॉपी की। तो देखिए, अगर हम किसी क्रिस्टल के स्ट्रक्चर को देखें तो उसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का अरेंजमेंट रेगुलर होता है। अब देखिए, यहाँ पर इस डायग्राम में दो तरह के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल हैं। एक तो हो जाएँगे रेड कलर के और दूसरे हो जाएँगे ब्लैक कलर के। अब अगर हम ए बी डायरेक्शन में देखें तो उस केस में देखिए दोनों तरह के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स आ रहे हैं। अब इसी तरह से अगर हम सी डी डायरेक्शन में देखें तो यहाँ पर देखिए सिर्फ रेड कलर वाले पार्टिकल्स आ रहे हैं। तो डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट पार्टिकल्स आने की वजह से उस सब्सटेंस की जो फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं उसकी वैल्यू भी डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट आती है। तो इस वजह से इस तरह के जो सब्सटेंस हैं उनको हम क्या कहते हैं? एनआइसोट्रॉपिक। और उस सब्सटेंस की जो प्रॉपर्टी है उसको हम क्या कहते हैं? एनाइसोट्रॉपी। अब देखिए, अगर हम Amorphous Solid की बात करें तो उस केस में जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं उनका फिक्स अरेंजमेंट नहीं होता है, या हम कह सकते हैं उनका अरेंजमेंट रेगुलर नहीं होता है। अब देखिए, अगर इस डायग्राम में हम ए बी डायरेक्शन को देखें तो इस डायरेक्शन में दोनों तरह के पार्टिकल्स आ रहे हैं। इसी तरह से अगर हम सी डी डायरेक्शन में देखें तो यहाँ पर भी दोनों तरह के पार्टिकल्स आ रहे हैं। तो देखिए, दोनों डायरेक्शन में दोनों पार्टिकल्स आ रहे हैं, इस वजह से उस सब्सटेंस की जो फिजिकल प्रॉपर्टी की वैल्यू है वो दोनों डायरेक्शन में सेम आएगी। तो इस तरह के जो सब्सटेंस होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? आइसोट्रॉपिक। और उस सब्सटेंस की इस प्रॉपर्टी को हम कहेंगे आइसोट्रॉपी। अब बात करते हैं क्रिस्टलाइन और Amorphous Solid के बीच के डिफरेंस की। तो देखिए, सबसे पहले डिस्कस करते हैं शेप के बारे में। तो Crystalline Solid जो है वो ज्योमेट्रिकल शेप रिप्रेजेंट करते हैं, या हम कह सकते हैं उनकी शेप रेगुलर होती है। इसी तरह से Amorphous Solid irregular shape represent करते हैं। सेकंड पॉइंट लेते हैं मेल्टिंग पॉइंट का। तो Crystalline Solid के लिए मेल्टिंग पॉइंट हमेशा क्या रहेगा? साफ रहेगा। इसी तरह से अगर हम Amorphous Solid की बात करें तो वो एक टेम्परेचर की रेंज में सॉफ्ट होना शुरू कर देता है और वो फिर जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होता है वैसे वैसे वो मेल्ट होना शुरू होता है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं क्लीवेज प्रॉपर्टी की। तो देखिए, जब किसी Crystalline Solid को हम कट करते हैं तो उस केस में जो दो नई सरफेस बनती हैं वो हमेशा क्या होती हैं? प्लेन होती हैं और स्मूथ होती हैं। इसी तरह से अगर हम Amorphous Solid को कट करते हैं तो उनके बीच में जो नई सरफेस बनती हैं वो कभी भी प्लेन नहीं होगी और उनकी सरफेस हमेशा क्या रहेगी? इरेगुलर रहेगी।
अब नेक्स्ट देखते हैं हीट ऑफ फ्यूजन। तो देखिए, जब किसी सॉलिड को हम फ्यूज करते हैं तो उस केस में जो एनर्जी में चेंज आता है उसको हम कहते हैं हीट ऑफ फ्यूजन। तो Crystalline Solid के लिए हीट ऑफ फ्यूजन की वैल्यू हमेशा क्या रहती है, डेफिनेट रहती है। इसी तरह से Amorphous Solid के लिए हीट ऑफ फ्यूजन की वैल्यू कभी भी फिक्स नहीं रहती है। अब बात करते हैं एनाइसोट्रॉपिक नेचर की। तो Crystalline Solid जो है वो हमेशा एनआइसोट्रॉपिक नेचर शो करते हैं और Amorphous Solid हमेशा आइसोट्रॉपिक नेचर शो करते हैं। अब बात करते हैं ऑर्डर की। तो Crystalline Solid हमेशा लॉन्ग रेंज ऑर्डर में अरेंज रहते हैं और Amorphous Solid short range order में अरेंज रहते हैं। अब नेक्स्ट लेते हैं Crystalline Solid का क्लासिफिकेशन। तो देखिए, यहाँ पर Crystalline Solid को हम इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस के नेचर के बेसिस पर क्लासिफाई कर रहे हैं। तो सबसे पहला पॉइंट लेते हैं मॉलिक्यूलर सॉलिड्स। तो इस तरह के सॉलिड्स में जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो क्या होंगे, मॉलिक्यूल्स होंगे। मींस मॉलिक्यूल्स आपस में डिफरेंट टाइप के अट्रैक्शन फोर्स से बॉन्डेड रहते हैं और मॉलिक्यूलर सॉलिड्स का फॉर्मेशन करते हैं। अब देखते हैं इसकी पहली टाइप, तो नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स। तो देखिए, इस तरह के सॉलिड्स में जो मॉलिक्यूल्स और एटम्स हैं उनके बीच में वीक डिस्पर्सन फोर्स या लंदन फोर्स रहता है। अब देखिए, वीक फोर्स होने की वजह से ये सॉलिड्स क्या होंगे, सॉफ्ट होंगे और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं। अब देखिए, इन सॉलिड्स के लिए मेल्टिंग पॉइंट की वैल्यू क्या रहेगी, लो रहेगी और रूम टेम्परेचर और नॉर्मल प्रेशर पर ये लिक्विड स्टेट या गैसियस स्टेट में भी रह सकते हैं। ये हो जाएँगे कुछ नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स के एग्जाम्पल। अब सेकंड लेते हैं पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स। तो इस तरह के सॉलिड्स में जो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच में डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन होता है। इसी तरह से पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स हमेशा सॉफ्ट होते हैं और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं। अब देखिए, अगर हम पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स को नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स से कंपेयर करें तो पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स का मेल्टिंग पॉइंट हमेशा ज़्यादा रहेगा। अब देखिए, अगर हम पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स की स्टेट की बात करें तो ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर और प्रेशर पर गैसियस या लिक्विड स्टेट में रहते हैं। ये हो जाएँगे इसके एग्जाम्पल्स। नेक्स्ट लेते हैं हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स। तो देखिए, इस तरह के सॉलिड्स में जो मॉलिक्यूल्स हैं वो हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू बॉन्डेड रहते हैं और इसके साथ इनमें हाइड्रोजन और इन एटम्स के बीच में पोलर कोवेलेंट बॉन्ड भी प्रेजेंट होता है। जैसे अगर हम वाटर मॉलिक्यूल की बात करें तो देखिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में ये तो कौन सा बॉन्ड हो जाएगा? कोवेलेंट बॉन्ड। और दूसरे हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के ऑक्सीजन और इस हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड बनेगा वो हो जाएगा हाइड्रोजन बॉन्ड। तो इस तरह के मॉलिक्यूलर सॉलिड्स को हम हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स कहते हैं। आइस इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं आयनिक सॉलिड की। तो देखिए आयनिक सॉलिड में जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो कौन से हो जाएंगे? आयंस। और आयंस में यहाँ पर कैटायन और एनायन रहेंगे। अब देखिए किसी भी आयनिक सॉलिड में कैटायन और एनायन के बीच में स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है और इसी फोर्स की वजह से उनके बीच में आयनिक बॉन्ड फॉर्मेशन होता है। अब देखिए आयनिक सॉलिड हार्ड और ब्रिटल होते हैं। इसी तरह से इन सॉलिड्स के लिए मेल्टिंग पॉइंट की वैल्यू क्या होती है? हाई होती है। अब बात करते हैं कंडक्टिविटी की। तो देखिए आयनिक सॉलिड्स हमेशा सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं, लेकिन अगर हम उनको मेल्ट कर दें या उसका एक्वस सॉल्यूशन बनाएं तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। अब देखिए सॉलिड स्टेट में उसके आयंस क्या होते हैं? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से फिक्स रहते हैं, तो वो मोबिलिटी शो नहीं करते हैं। इसी तरह से अगर हम मोल्टन स्टेट या एक्वस सॉल्यूशन की बात करें तो उस आयनिक सॉलिड के जो आयंस हैं वो फ्री हो जाते हैं, तो उस वजह से वो मोबिलिटी शो करेंगे और वो इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्टर हो जाएंगे। अब नेक्स्ट लेते हैं मेटेलिक सॉलिड्स। तो इस कैटेगरी में जनरली जो मेटल्स होते हैं वो आएंगे। अब अगर हम मेटल की बात करें तो मेटल में क्या होते हैं? पॉजिटिव आयंस होते हैं और उसके चारों ओर खूब सारे इलेक्ट्रॉन्स इस तरह से रहते हैं, जिसको हम कहते हैं सी ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स। अब फ्री इलेक्ट्रॉन्स की वजह से जो मेटेलिक सॉलिड्स हैं वो इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं। इसी तरह से वो फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण मेटेलिक लस्चर और कलर भी शो करते हैं। अब देखिए मेटेलिक सॉलिड्स मेलिएबल भी होते हैं और डक्टाइल भी होते हैं। मेलिएबल का मतलब है उनको हम थिन सीट में कन्वर्ट कर सकते हैं और डक्टाइल का मतलब होता है उसको हम वायर के फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट लेते हैं कोवेलेंट और नेटवर्क सॉलिड्स के बारे में। तो देखिए कोवेलेंट सॉलिड्स में क्या होते हैं, जो नॉन मेटल्स होते हैं वो कोवेलेंट बॉन्ड के थ्रू बॉन्डेड रहते हैं। अब देखिए कोवेलेंट सॉलिड्स जो हैं वो हार्ड होते हैं और ब्रिटल होते हैं। इसी तरह से उनके लिए मेल्टिंग पॉइंट की वैल्यू भी क्या होती है, हाई होती है। और अगर हम बात करें तो कोवेलेंट सॉलिड्स मेल्ट होने से पहले डीकम्पोज भी हो सकते हैं।
ये हो जाएंगे इसके कुछ एग्जाम्पल, ये हो जाएंगे इसके example diamond, graphite, silicon carbide etcetera. अब देखिए, अगर हम कंडक्टिविटी की बात करें तो डायमंड कंडक्टिविटी शो नहीं करता है। इसी तरह से अगर हम ग्रेफाइट की बात करें तो ग्रेफाइट कंडक्टिविटी शो करता है। डायमंड में फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं और ग्रेफाइट में फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, इस वजह से वो कंडक्टिविटी शो करता है। तो ये हो गया सॉलिड स्टेट के इंट्रोडक्शन के बारे में।